हेलो दोस्तो दोस्तो आज अपनी इस वीडियो में मैं आपको एक और क्रियाना आइटम के बारे में बताऊंगा दोस्तो हमने ये पूरी सीरीज सुरू कर रख्या क्रियाना आइटम के लिए जिसमें हम आपको हर क्रियाना आइटम का wholesale rate और profit margin के बारे में बताएंगे जिससे आप supply business करके बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हो दोस्तो आज जिस business के बारे में हम बात करेंगे वो है दोस्तो सिखर का business वो भी 5 रुपे बिकरी में दोस्तो ये पूरा सिखर का बुरा है जो आपको market से मिल जाएगा ये आपको distributor के पास से 22,050 रुपे का मिलेगा दोस्तो आपको इसमें एक कुपन मिलेगा और एक बोरे के अंदर तीन पेटिया होंगी अभी तक दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया लिंक आपको description में मिल जाएगा ये कुपन आपका सोर पेसे लेके 500 रुपे के बीच में कितना भी निकल सकता है ये देखिए दोस्तों ये आपके सामने अंबॉक्स हो रहा है और ये देखिए इसमें ये तीन पेटिया है अब आपको एक एक करके अलग करके दिखाई जाएगी ये तीन पेटिया है दोस्तों एक पेटिय के अंदर 35 पीस होते है तो एक बोरे के अंदर 105 पीस हो गई अगर 22,050 को 105 से भाग करेंगे तो 210 रुपे बनते हैं ठीक है दोस्तो 210 रुपे के हिसाब से आपका कुपन जितने का भी निकलेगा वो आपका लेस हो जाएगा उस हिसाब से आप लेस कर लेना दोस्तो जो आपका सिखर का 5 रुपे का एक पैकेट 215 रुपे का दुगंदार को सेल होता है इसकी कोश्ट आपकी 10 रुपे की आती है ये देखिए दोस्तों ये 3 पेटिया होगी अब मैं आपको स्क्रैच करके दिखा देता हूं ये देखिए दोस्तों इसको स्क्रैच करने के बाद आपको 1.500 रुपे निकले है अब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कि इसमें कितने पीस होते हैं ये पूरे 35 पीस होते हैं ठीक है एक पेटिके अंदर 35 पीस तीनों पेटिके अंदर 105 पीस तो दोस्तों इस तरीके से आप इसका बिजनस कर सकते हैं अब मैं आपको इसका margin समझा देता हूं ठीक है दोस्तों जो आपकी cost आई है एक piece की वो 210 रुपे आई है और दोस्तों आपको इसे market में 215 रुपे में sale करना है तो आपको एक piece पे 5 रुपे का margin हुआ और आपके एक बोरे में 105 पीस है तीन पेटी है तो आपको एक बोरे पे 525 रुपे का आपके पास coupon है आपको total margin 675 रुपे का हुआ अगर आप एक बोरे को sale करते हो तो आपको 675 रुपे का margin होगा और वही अगर आप एक पेटी sale करते हो तो आपको 225 रुपे का margin जब आप इन सारे क्रियाना item को लेके supply business शुरू करोगे तो आप बहुत फायदे में रहने वाले हो पर दोस्तो आपको शुरू करना पड़ेगा जब आप फायदे में रहोगे सोचने से कुछ नहीं होता दोस्तो जो होता है वो करने से होता है तो दोस्तो आप बैठिये मत सोचिये मत आप करिये आशा करता हूं दोस्तो मेरे द्वारत दी गई जानकर या आपको अच्छी लगी होगी दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें